हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask classes में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि prakash ka pravartan किसे कहते हैं और इसके नियम को भी बताएंगे। और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो इस वीडियो को अगर आप लोग शुरू से लेके अंत तक देख लीजिएगा तो आपका पाँच नंबर पक्का हो जाएगा और शुरू से लेके अंत तक देख लीजिएगा तो आपको यहीं पे याद भी हो जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे समझेंगे कि prakash ka pravartan किसे कहते हैं। तो जब प्रकाश की किरणें किसी दर्पण या चमकीली सतह से टकराकर पुनः लौटने की प्रक्रिया को prakash ka pravartan कहते हैं। तो prakash ka pravartan किसे कहते हैं? तो जब प्रकाश की किरणें किसी दर्पण या चमकीली सतह से टकराती हैं और टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है, उसे prakash ka pravartan कहते हैं। और आपतित किरण किसे कहते हैं? तो जो किरण दर्पण से आके टकराती है उसे आपतित किरण कहते हैं और दर्पण से टकराने के बाद जो किरण परावर्तित हो जाती है उसे परावर्तित किरण कहते हैं। और यहाँ पे आपतन कोण किसे कहते हैं? तो ये जो आपतित किरण होती है और ये जो अभिलंब है, यहाँ पे देखिए आपतित किरण और अभिलंब के बीच में जो कोण बनता है उसे आपतन कोण कहते हैं और आपतन कोण को कोण आई से सूचित करते हैं। अब यहाँ पे देखिए परावर्तन कोण किसे कहते हैं? तो यहाँ पे देखिए जो अभिलंब होता है और ये जो परावर्तित किरण होता है इसके बीच में जो कोण बनता है उसे परावर्तन कोण कहते हैं और परावर्तन कोण को आई से सूचित करते हैं। तो ये आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि prakash ka pravartan किसे कहते हैं। तो जब प्रकाश की किरणें किसी दर्पण या चमकीली सतह से टकराकर पुनः लौटने की प्रक्रिया को prakash ka pravartan कहते हैं। अब हम यहाँ पे समझेंगे कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं, इसे आपको याद रखना है। ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं। तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। पहला देखिए आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। इसे आपको याद रखना है कि जो ये आपतन कोण होता है ये परावर्तन कोण के बराबर होता है। अगर आपतन कोण 50 डिग्री का होगा तो परावर्तन कोण भी कितना डिग्री का होगा, 50 डिग्री का होगा। इसे आपको याद रखना है। आपतन कोण को आई से सूचित करते हैं और परावर्तन कोण को आर से सूचित करते हैं। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दूसरा नियम, आपतित किरण परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब तीनों एक तल में होता है। यहाँ पे देखिए जो ये आपतित किरण है और ये जो परावर्तित किरण है और ये आपतन बिंदु पर जो अभिलंब डाला जाता है, ये तीनों क्या होते हैं, एक ही तल में होते हैं। तो ये होता है प्रकाश के परावर्तन के नियम। तो प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, दो नियम होते हैं। पहला होता है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है और दूसरा नियम होता है कि आपतित किरण परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब तीनों एक ही तल में होता है।
यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि prakash ka pravartan किसे कहते हैं और इसका नियम भी समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम एक बार फिर से आपको समझा देते हैं कि आपतित किरण किसे कहते हैं। तो किसी दर्पण पर आके टकराने वाली किरण को आपतित किरण कहते हैं। तो आपतित किरण किसे कहते हैं? तो किसी दर्पण पे जो किरण आके टकराती है उसे आपतित किरण कहते हैं। और परावर्तित किरण किसे कहते हैं? तो दर्पण से टकराने के बाद जो किरणें लौट जाती हैं या परावर्तित हो जाती हैं उसे परावर्तित किरण कहते हैं। और आपतन बिंदु किसे कहते हैं? तो आपतित किरण दर्पण के जिस भाग पे टकराती है उसे आपतन बिंदु कहते हैं। तो यहाँ पे आपतन बिंदु आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हम एक बार फिगर बना के आपको समझा देते हैं। ये जो आपतित किरण जिस दर्पण पे जहाँ आके टकराती है ये आपतन बिंदु होता है और ये टकराने के बाद जो लौटती है ये परावर्तित किरण होता है और ये आपतन बिंदु पर ही अभिलंब डाला जाता है। तो यहाँ पे देखिए जो किरण दर्पण से आके टकराएगी वो आपतित किरण होगी और टकराने के बाद जो किरण लौट जाएगी वो परावर्तित किरण होगी और जहाँ पे ये किरण आके आपतित किरण टकराती है वो आपतन बिंदु होता है और आपतन बिंदु पर ही ये अभिलंब यहाँ पे खींचा होता है। उसके बाद यहाँ पे समझिए आपतन कोण किसे कहते हैं। तो जो ये आपतित किरण होती है और ये अभिलंब होती है इसके बीच में जो कोण बनता है उसे आपतन कोण कहते हैं और आपतन कोण को कोण आई से सूचित करते हैं। और यहाँ पे परावर्तन कोण किसे कहते हैं? तो जो ये परावर्तित किरण होती है और ये जो अभिलंब होता है इसके बीच में जो कोण बनता है इसे परावर्तन कोण कहते हैं और परावर्तन कोण को आर से सूचित करते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग इतना डायग्राम बना के लिख देते हैं तो आपका पाँच नंबर पक्का हो जाएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के पास इसे जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा ताकि जब भी लाइव Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching. मिलते हैं अगली Class में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.